तो कैसे सब आप लोग? जी हाँ दोस्तों, यार टाइम देख लीजिए, बारह बज के छः मिनट हो रहे हैं। फ्राइडे मार्च 25 तारीख है दोस्तों 2022। दोस्तों कमेंट सेक्शन में आप आपकी सिटी का नाम ज़रूर से दिखाइए, या देखिए मेरा सिटी का नाम शो हो रहा है। आप भी कमेंट सेक्शन में आप कौन से सिटी से, कौन सी कंट्री से, ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताइए। और एप्लीकेशन वर्क कर रही है कि नहीं ये भी बताइए, क्योंकि दोस्तों जो एप्लीकेशन मैं आपको बताने वाला हूँ उसके लिए देखिए दोस्तों आप ध्यान से समझिए, अगर मैं ट्रिक बता रहा हूँ उस ट्रिक से हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो यार आपको वीपीएन की ज़रूरत पड़ेगी। आपको प्ले स्टोर में क्या सर्च करना है, कैसे करना है, मैं सब बता दूँ। आपको सर्च करना है V P N I F Y, okay, ये सर्च करना है आपको। जैसे दोस्तों आप सर्च करोगे तो फर्स्ट नंबर पे ये वीपीएन आपको मिल जाएगा। दोस्तों जैसे आप इसको डाउनलोड इंस्टॉल करोगे, ओपन करोगे तो आपको नीचे के साइड एक हल्का सा शो होगा कंटिन्यू विथ एड्स, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो परमिशन मांगता है वो अलाउ कर देना। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ कनाडा पे आपको क्लिक कर देना है। ओके, कनाडा पे क्लिक करने के बाद अगर दोस्तों आप पहले सर्वर लगा देते हो और 2ndline application में आप साइनअप नहीं हो पा रहे, कोई प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप जो है वीपीएन को डिस्कनेक्ट कर दीजिए। बाद में वीपीएन कनेक्ट करना है, कहाँ कनेक्ट करना है मैं बता दूंगा आपको। अब देखिए दोस्तों यहाँ आगे मैं आपको इसका वर्जन बताने वाला हूँ। यहाँ फर्स्ट आपको जब साइनअप का ऑप्शन आएगा दोस्तों इस तरह से इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपकी फ़ोन में जितनी भी आईडीज़ है वो यहाँ शो हो जाएगी। दोस्तों अगर आप आपकी फ़ोन की आईडी भी कोई बहुत सारे आईडी आपके पास, उसमें से भी एक कोई सिलेक्ट कर लोगे तो बहुत अच्छी बात है, या जिस तरह से मैं आईडी बना रहा हूँ उसी तरह से आपको सेम आईडी बनाना, नाम थोड़ा अलग सा डिफरेंट, डिफरेंट सा देना है, नहीं तो मैं जो नेम दे रहा हूँ वो आप दे दो, सही नहीं है, आप जो अलग नेम दीजिए। ओके, अब दोस्तों यहाँ देखिए मैंने एक नेम दिया हूँ और आपको क्या करना है, यहाँ नेम देने के साथ दोस्तों एक दो नंबर को टाइप कर देना है। एक दो नंबर को टाइप करोगे या तीन नंबर को भी टाइप करें तो भी चलेगा, एट द रेट जीमेल। जी हाँ दोस्तों, आपको जीमेल लिखना है और डॉट कॉम। अगर दोस्तों आप साइनअप नहीं हो रहे, आपने गूगल मेल डॉट कॉम कर कर सर्च किया तो मतलब ये किया तो एक ही क्लिक में यहाँ आपका अकाउंट बन जाएगा, लेकिन दोस्तों कनाडा के नंबर आपको शो होना मतलब मुश्किल हो जाएंगे, इसलिए दोस्तों आप जो जीमेल से कीजिए। ओके, और जीमेल से करते वक्त अगर आपको यह प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों तो आपको क्या करना है वो भी मैं आगे आपको बताता हूँ। अगर आपको या कोई एरर आ रहा है दोस्तों तो आपको कुछ टाइम का वेट करना है, लेकिन जीमेल से ही करना है आपको। या देखिए इस बॉक्स पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ आपको साइनअप का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। या कोई भी एरर आता है दोस्तों तो उस कंडीशन में आपको जो है कुछ टाइम वेट करना है, एप्लीकेशन का क्लियर कैच क्लियर डेटा कर कर वापस से ट्राई करना है दोस्तों, लेकिन जीमेल डॉट कॉम से ही करना है। ओके, उसके बाद यहाँ तीन परमिशन मांगता है, तीनों को अलाउ कर देना है, क्योंकि दोस्तों जो रियल फैक्ट है वही बता रहा हूँ मैं। अगर याहू डॉट कॉम से करता हूँ या गूगल मेल से करता हूँ तो मुझे यहाँ कनाडा के नंबर डिस्प्ले नहीं होते हैं। अगर आपको हो जाते तो बहुत अच्छी बात है। फर्स्ट या देखिए अब वीपीएन आप जो है कनेक्ट कर लीजिए कनाडा से और या यूज़ माई लोकेशन पे क्लिक कर दीजिए। ओके, अगर समझ लो आपको कनाडा के नंबर शो ही नहीं होते तो आपको यूज़ माई लोकेशन पे क्लिक करना है और कनाडा का सर्वर रखना है। या मैं डोंट यूज़ लोकेशन करता हूँ दोस्तों, क्योंकि मुझे विदाउट वीपीएन के यहाँ कनाडा के नंबर शो होते। अब यहाँ देखिए दोस्तों, हम कनाडा का चलो एरिया कोड ले लेते हैं 705 और कंटिन्यू करते हैं।
कंटिन्यू करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू। अगर कनाडा के नंबर या डिस्प्ले नहीं हो रहा, कोई प्रॉब्लम आ रहा तो एक बार यूएस का नंबर डाल के देखिए, अगर उसमें भी प्रॉब्लम आ रहा है तो समझ लो आपको वेट करना होगा। या देखिए दोस्तों, एक ही क्लिक में हमारे सामने या नंबर्स आ गए हैं कनाडा के। अगर आपको कुछ एरिया कोड के बाद के नंबर पसंद नहीं आ रहे हैं तो वापस से आप एरिया कोड यहाँ डालिए zero five seven zero five. और भी बहुत सारे कनाडा के जो है एरिया कोड है दोस्तों, आप चाहे तो ब्राउज़र में सर्च कर कर ये कर सकते हो। अब यहाँ से दोस्तों मैं चलो आ, ये वाला सेकंड वाला नंबर यहाँ से कंटिन्यू कर लेता हूँ। अगर बाय चांस नंबर बैन मिलता है दोस्तों, अभी कनाडा के नंबर सिर्फ बैन या फिर डायरेक्ट वैलिड मिलेंगे, इनवैलिड नहीं मिलते हैं दोस्तों, ये बात ध्यान रखिए आप। ओके, कुछ भाई कमेंट करते हैं कि इनवैलिड है, इनवैलिड नंबर कनाडा के कभी भी नहीं रहते हैं। अब यह देखिए बैन मिलते हैं पर इनवैलिड नहीं रहते। एक आईडी से दो अकाउंट, दो नंबर ले सकते हो आप। यहाँ आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है, यहाँ आपको नंबर शो हो जाएगा, इस पर टच कर देना, नंबर कॉपी हो जाता है। या अभी देखिए मुझे नंबर शो हो रहा है, यहाँ से भी कॉपी कर सकता था मैं। अभी दोस्तों करना क्या है, फटाफट से जाना है व्हाट्सअप में। व्हाट्सअप में सबसे पहले आपको तीन परमिशन अलाउ करना है। कौन सी? फ़ोन, माइक्रोफोन और एसएमएस, तीनों परमिशन को अलाउ करना है। ये बात अगर आप नहीं करोगे दोस्तों, ध्यान नहीं दोगे ये बात पे video में कि हमें माइक्रोफोन, फ़ोन, एसएमएस की परमिशन अलाउ करना है, तो फिर आपको अब गाइस फर्स्ट यहाँ आपको कंट्री सेलेक्ट करना है। ऊपर जो देख रहे हो चॉइस अ कंट्री, यहाँ पर आप इंडिया से हो तो इंडिया से होगा तो उस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ देखिए सर्च का आइकॉन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ सी लिख देना है। सी लिखने के बाद यह कनाडा आ जाता है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो नंबर लाए या पेस्ट कर देना, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जो बात मैंने कहा था आपको वही, एक तो आपको नंबर बैन मिलेंगे या वैलिड मिलेंगे, इनवैलिड नहीं रहते दोस्तों। अब यहाँ से मैं कैंसिल पे क्लिक करूँगा और एक आईडी से आप जो है दो नंबर कैसे लेते हो फटाफट से आपको मैं application में चलकर बता देता हूँ। अब दोस्तों application में आने के बाद थ्री लाइन पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद सेटिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद यह अकाउंट दिख रहा है, इस पर टच कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों ये ट्वेंटी परसेंट कंप्लीट है। इस यहाँ से जितने भी प्लस के आइकॉन है इस पर क्लिक करते हुए ये फॉर्म को पूरा कंप्लीट कर लेना है। अगर जो भाई को ओटीपी नहीं आती तो ज़रूर से कर लीजिए। ओके, उसके बाद यह देखिए 2ndline नंबर, इस पर टच करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है और रिलीजेस नंबर पे क्लिक करना है, यस। उसके बाद दोस्तों यहाँ हमारे सामने वापस से ये ऑप्शन आएगा कि एरिया कोड डालिए और नंबर ले लीजिए। ओके दोस्तों, अभी तक video को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। जो न्यू भाई उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन पे ऑल पे ज़रूर से क्लिक कर देना। अब यह देखिए दोस्तों और भी बहुत सारे एरिया कोड है, टू टू सिक्स ले लेता हूँ अभी मैं और यहाँ से कंटिन्यू कर लेता हूँ। अब कंटिन्यू करने के बाद यहाँ से जो भी नंबर मुझको पसंद आता है दोस्तों वो नंबर को मैं यहाँ से डायरेक्ट कंटिन्यू कर लेता हूँ। मैंने कहा वो दोस्तों ये आपको नंबर बैन मिल सकते हैं या फिर डायरेक्ट वैलिडिटी मिल जाते हैं। ओके, यहाँ मतलब इनवैलिड का कोई संबंध ही नहीं आता है। या नंबर पर टच करूँगा फटाफट से दोस्तों व्हाट्सएप में अप्लाई कर देता हूँ, आगे का बताता हूँ आपको। अब दोस्तों यह फटाफट से मैं नंबर को पेस्ट कर देता हूँ और देखते हैं नंबर वैलिड है या नहीं। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं।
तो दोस्तों मैंने कहा था इसमें बैन बैन या फिर वैलिडिटी नंबर मिलते हैं, ओके पे क्लिक कर देते हैं। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ हमें दोस्तों ध्यान रखना है माइक्रोफोन, फ़ोन और एसएमएस रिक्वेस्ट है आपसे, ये परमिशन अलाउ कर लीजिए आप। ओके, अब यहाँ देखिए दोस्तों हम कॉल में पे क्लिक करेंगे। कॉल में पे क्लिक करने के बाद यहाँ आज के डेट में, आज की तारीख में दोस्तों 50% भाई को हो सकता है कॉल से ओटीपी आ जाए, लेकिन दोस्तों यहाँ डायरेक्ट वॉइस मेल से आपको ओटीपी मिल जाती। यह देखिए टाइमर वापस से चल रहा है। यहाँ देखिए मुझे नोटिफिकेशन बार में दोस्तों कुछ शो हो रहा है, मुझे डायरेक्ट यहाँ कॉल आ रही है, मैं उठा लेता हूँ दोस्तों कॉल को।
Your verification code is three nine.
अब दोस्तों यहाँ पहले टाइमर एक का ख़त्म होने देना है आपको, और यहाँ देखिए हम जो है ओटीपी मैंने सुन लिया हूँ। और एक बात ध्यान रखना है आपको, अगर आप कॉल से ओटीपी ले रहे हो तो कॉल को डिस्कनेक्ट होने दीजिए, उसके बाद ही दोस्तों यहाँ लास्ट का नंबर टाइप कर दीजिए। अब दोस्तों यहाँ देखिए जो है मैंने ये कॉल से ओटीपी लिया, फिर भी मेरा वेरिफिकेशन कंप्लीट हुआ है। आपको कॉल नहीं आती है दोस्तों तो आपको चले जाना है 2ndline application में और वहाँ पेज को रिफ्रेश करते रहना है। तो आपको दोस्तों वह डायरेक्ट वॉइस मेल से, मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया, डायरेक्ट वॉइस मेल से आपको दोस्तों यहाँ जो है ओटीपी मिल जाएंगी 2ndline में। ओके, अब यहाँ दोस्तों मैं एक नेम दे देता हूँ फटाफट से, नेक्स्ट। दोस्तों अभी भी एक बात ध्यान रखिए, कॉल का इंतज़ार मत कीजिए, कॉल नहीं आती है, सिर्फ बहुत कम भाई को कॉल आती है, आपको चले जाना है 2ndline application में, वहाँ आपको रुक जाना है, वेट करना है, वो प्रोफाइल 100% कंप्लीट कर लेना है दोस्तों। अगर आपका वेरिफिकेशन नंबर लॉक भी किया जाता है वेरिफिकेशन के लिए तो भी दोस्तों आपको ओटीपी मिल जाएगी। या देखिए two two six three one five two five nine two. I hope दोस्तों कि सब मेथड आपको समझ में आ गया। अभी दोस्तों यहाँ मैं आपको वर्जन चेक, चेक करा देता हूँ ताकि आपको डाउनलोड इंस्टॉल करने में कोई इशू ना हो। ओके, क्योंकि लिंक देने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। आप कमेंट सेक्शन में यही कहते हो कि नहीं हो पा रहा है, नहीं डाउनलोड हो रहा है, ये हो रहा। तो ये देखिए न्यू वर्जन है, लेटेस्ट वर्जन, ये प्ले स्टोर वाला है दोस्तों। आपको क्या करना है, double two point one zero point zero point, okay, ये यहाँ मैं आपको जूम कर कर भी दिखा दूंगा। ये देखिए जूम कर कर भी देख लीजिए, ये जो है ये वर्जन आपको एपीके वाला प्ले स्टोर से डाउनलोड इंस्टॉल करना है। ओके, लेटेस्ट वर्जन करके सर्च कीजिए, 2ndline ये वर्जन लिखिए एपीके, आपको प्ले गूगल ब्राउजर से सर्च कर लेना है। अगर दोस्तों आपको प्ले स्टोर में मिल जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है। ओके, आई होप दोस्तों कि सब बातें अच्छे समझ गए, समझ गए तो लाइक ठोक दो। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तो अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय।